जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज हम लोग इस वीडियो में बिहार एसएससी में पूछे गए प्रश्नों का एनालिसिस करेंगे। इससे पहले कुछ वीडियो आपको प्रोवाइड किया गया जिसमें कुछ प्रश्नों का एनालिसिस आपको करा दिया गया है। तो वीडियो नहीं देखें तो वीडियो को जाकर देख लीजिएगा, चैनल के प्लेलिस्ट में जाना, वहां से वीडियो जाकर देख लीजिएगा। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी ज्वाइन हो सकते हैं, जहां आपको प्रीवियस ईयर प्रश्न डेली प्रैक्टिस करने के लिए दिया जाता है। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, या आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर सर्च कर सकते हैं studylink पीडीएफ, वहां से भी जाकर आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो आप टेलीग्राम चैनल को जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। आइए सीधा प्रश्नों को शुरू करते हैं। यहाँ तक कल प्रश्न हम आपको कराए थे कि राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ये लास्ट प्रश्न हम आपको कराए थे। आज जो हम लोग का जो पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय प्रतीकों के संबंध में नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो आप प्रश्न को ध्यान से पढ़िए, यहाँ पूछा गया कि सही नहीं है। ऑप्शन जो ए में दिया गया कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दो अनुपात तीन है। तो आप जो याद करते हैं कि तीन अनुपात दो, तो इस तरह से याद नहीं करना रहता है। आप याद करिए कि लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात होता है तीन अनुपात दो होता है। जो राष्ट्रीय ध्वज है उसका जो अनुपात होता है लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो होता है। यहाँ पे पूछा गया चौड़ाई और लंबाई, यानी पहले बी आएगा उसके बाद एल, तो दो अनुपात तीन हो जाएगा। तो जो पहला ऑप्शन दिया गया बिल्कुल सही है। नेक्स्ट ऑप्शन यानी ऑप्शन नंबर बी के राष्ट्रीय झंडे के चक्र में आरओ की संख्या चौबीस होती है, जिसको आप तिल्ली बोलते हैं, उसमें कितना होता है चौबीस तिल्लियां होती है, जिसको हम आरओ बोलते हैं। तो ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी के राष्ट्रीय प्रतीक लौरिया नंदनगढ़ के शीर्ष सिंह शीर्ष में से लिया गया है। तो लौरिया जो नंदनगढ़ है ये कहाँ पड़ता है? बिहार के पश्चिमी चंपारण में। और जो राष्ट्रीय प्रतीक लिया गया है ये कहाँ से लिया गया? अशोक स्तंभ, सारनाथ के कहाँ से लिया गया? अशोक स्तंभ से। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? गलती हो जाएगा, क्योंकि पूछा गया कि कौन सा सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी गलत हो गया। तो यही क्या हो जाएगा, पूछा कौन सा सही नहीं है तो option number C right answer हो जाएगा, क्योंकि जो राष्ट्रीय प्रतीक है ये कहाँ से लिया गया है? सारनाथ से लिया गया, अशोक स्तंभ से। और सारनाथ कहाँ पड़ता है? यूपी में पड़ता है। तो बिल्कुल क्या है, गलत है। तो option number C right answer हो जाएगा, गलत ही चुनना था। ऑप्शन डी में कि राष्ट्रीय धुन बजाने की पूर्ण आधिकारिक अवधि बावन सेकेंड है, ये भी बिल्कुल सही है। तो राष्ट्रीय जो गान गाया जाता है कितना सेकंड में गाया जाता है? बावन सेकंड में। और ये किसके द्वारा लिखा गया था? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया था। और इसे पहली बार कब गाया गया था? उन्नीस सौ ग्यारह के कोलकाता अधिवेशन में, जिसके अध्यक्षता कौन किए थे? पंडित बिशन नारायण धर। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की लोकसभा या विधानसभा के निर्वाचन में एक उम्मीदवार अपनी जमानत की राशि खो देगा अगर उसे कुल वैध मतों का प्राप्त होगा, यानी कितना मत प्राप्त होगा कि वो जमानत राशि जो खो देगा। कुछ जमानत राशि जमा करना होता है तो जमानत राशि कब खोगा? जब उसे एक बटा छः से कम प्राप्त होगा। कुल वैध मत का एक बटा छः से क्या होगा, कम जब प्राप्त होगा तो क्या होगा, जमानत राशि खो देगा। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं।
लोकसभा और राज्यसभा का चर्चा कहाँ है? तो अनुच्छेद 79 में संसद की चर्चा, आप इस तरह से भी याद रख सकते हैं सरला। तो स से संसद 79, र से राज्यसभा 80 और ला से लोकसभा 81। तो उनासी में संसद यानी 79, 80 में राज्यसभा और 81 में लोकसभा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन दिसंबर 1885 में कहाँ हुआ था? तो जो प्रस्तावित था पुणे में था, लेकिन प्लेग के कारण, प्लेग एक बीमारी है जिसके कारण से ये कहाँ हुआ था? मुंबई में, क्योंकि पुणे में प्लेग फैल गया था, इसके कारण से फिर कहाँ हुआ था? मुंबई में, जिसको हम बॉम्बे भी बोलते हैं। तो option number B right answer हो जाएगा। मुंबई के गोकुलदास संस्कृत, सॉरी गोकुलदास का तेजपाल, गोकुलदास संस्कृत तेजपाल स्कूल में हुआ था। तो ये प्रश्न पूछा जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा right answer. Gokuldas Tejpal Sanskrit school यानी विद्यालय है, वहां हुआ था बॉम्बे में यानी मुंबई में। कब हुआ था? 1885 में हुआ था। जिसके अध्यक्षता कौन के थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं डब्ल्यू सी बनर्जी। तो option number B right answer हो जाएगा। 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना ए यू ह्यूम के द्वारा किया गया था। उस समय के जो गवर्नर था कौन था? लॉर्ड डफरिन। गवर्नर आप नहीं कर सकते यानी वाइसराय कर सकते। उस समय का जो वाइसराय था कौन था? लॉर्ड डफरिन, क्योंकि 1885 में। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि एक दल लोकसभा में विपक्षी दल होने का दावा करता है, यानी जो एक दल है लोकसभा में विपक्षी दल होने का दावा करता है, इसके पास न्यूनतम कितने संसद लोकसभा में होनी चाहिए? तो कम से कम 55, ऑप्शन नंबर ए। तो आप इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि ग्राम पंचायत का कोई सदस्य हस्तलिखित आवेदन हस्तलिखित आवेदन मुखिया को समर्पित कर त्याग पत्र दे सकता है। आवेदन समर्पित करने के कितने दिनों बाद जो त्याग पत्र प्रभावी माना जाएगा? जब त्याग पत्र देगा तो कितने दिनों के बाद त्याग पत्र प्रभावी माना जाएगा? ऑप्शन ए में दिया 7 दिनों के बाद, 15 दिन बाद, यानी 21 दिनों बाद या 28 दिनों बाद, जिसमें रविवार शामिल नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 7 दिनों के बाद। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ग्राम पंचायत को 73वां संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ बानवे में संवैधानिक दर्जा दिया गया था। तो ये प्रश्न पूछा जाता है। और किस अनुसूची को जोड़ा गया था? 11वीं अनुसूची को जोड़ा गया था। और पंचायती कितने विषय पे कानून बना सकता है? 29 विषय पे। ये सीधा प्रश्न आपसे पूछा जाता है। पहली बार पंचायती राज को लागू कहाँ किया गया था? दो अक्टूबर, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर में। उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं।
नेक्स्ट जो प्रश्न पूछा गया कि भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव कब संपन्न कराए गए थे, यहाँ पे पूछा कि प्रथम आम चुनाव कब संपन्न कराए गए थे, तो जो चुनाव हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ बावन तक हुआ था। तो कभी-कभी ऑप्शन में उन्नीस सौ इक्यावन भी देता है या उन्नीस सौ बावन रहेगा, तो यहाँ पे ऑप्शन उन्नीस सौ बावन, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो प्रश्न है, नरेगा योजना का खर्च केंद्र और राज्य के बीच किस अनुपात में वहन किया जाता है? यानी अगर सौ रुपया मान लीजिए किसी चीज पे खर्च होता है तो इस पे केंद्र सरकार कितना देगा और राज्य सरकार कितना देगा। तो अगर मान लीजिए सौ रुपये खर्च होगा तो उसमें से नब्बे रुपया राज्य सरकार देगा, सॉरी केंद्र सरकार देगा और दस रुपया राज्य सरकार, यानी नब्बे और दस के अनुपात में यहाँ पे बंटवारा होगा। तो ऑप्शन नंबर बंटवारा करें वहन किया जाता है, यानी खर्च जो होगा उसको देगा, जितना भी खर्च होगा उसका नब्बे परसेंट केंद्र सरकार देगा और उसका दस परसेंट राज्य सरकार देगा, यानी नरेगा योजना में। तो ऑप्शन नंबर ए नब्बे अनुपात दस। नरेगा योजना 2005 का यह अधिनियम था और शुरू कब से हुआ था, 2006 से, और इसे मनरेगा किया गया था, फिर बाद में इसका नाम क्या कर दिया था, मनरेगा। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित पंचवर्षीय योजनाओं में कौन सी योजना अनावृष्टि और दो युद्धों के कारण प्रभावी हुआ? अनावृष्टि यानी सुखाड़ सब, तो दो युद्धों के कारण प्रभावी हुआ। तो पहला जो पंचवर्षीय योजना शुरू हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुआ था, और जितना भी पंचवर्षीय योजना था पांच वर्षों के लिए, नाम से ही पता चल रहा है पंचवर्षीय योजना। तो पहला पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुआ था, चलेगा कब तक, छप्पन तक। पांच वर्ष जोड़िएगा तो उन्नीस सौ छप्पन से जोड़िएगा पांच वर्ष कितना आएगा, उन्नीस सौ इकसठ। उन्नीस सौ इकसठ में पांच वर्ष जोड़िएगा कितना आएगा, छियासठ। यानी पहला जो पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक, दूसरा छप्पन से इकसठ तक, और जो तीसरा है इकसठ से छियासठ तक। और आपको मालूम है कि भारत पाकिस्तान युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था, भारत और चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, यानी लगातार युद्ध हुआ था। तो जब उन्नीस सौ पैंसठ और बासठ में युद्ध हुआ था तो कौन सा पंचवर्षीय योजना के बीच में आएगा, उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ छियासठ, यानी तीसरी पंचवर्षीय योजना के बीच में आएगा। और इसी समय अकाल पड़ता है यानी उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ में। तो यहाँ पे जो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी तीसरी पंचवर्षीय योजना। उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उनहत्तर तक योजना क्या रहता है, अवकाश रहता है। योजना अवकाश कहने का मतलब जिसको बोलते हैं हॉलीडे, यानी इस समय क्या होता है, जो पंचवर्षीय योजना रहता है बंद हो जाता है, यानी एक वर्षीय योजना आता है। तो उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर तक, तो ये सीधा प्रश्न पूछा जाता है हॉलीडे कब से कब तक था, तो उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर तक। कितने वर्षों के लिए, तीन वर्षों के लिए। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। और जो पहला पंचवर्षीय योजना था हेराड डोमर मॉडल पे आधारित था, तो आपको कमेंट करके बताना है कि दूसरा पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पे आधारित था।
नेक्स्ट जो प्रश्न पूछा गया कि बिहार में किसान सभा की स्थापना किनके द्वारा की गई? तो बिहार में किसान सभा की स्थापना किनके द्वारा किया गया था? सहजानंद सरस्वती के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ उनतीस में किया गया था। तो option number B right answer हो जाएगा। जयप्रकाश नारायण पूर्ण क्रांति यानी संपूर्ण क्रांति के जनक कौन है? जयप्रकाश नारायण। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा एक महत्वपूर्ण किताब जो लिखा गया है जिसका नाम है इंडिया डिवाइडेड। तो आप याद रखिए ये भारत के पहले राष्ट्रपति थे। और एक प्रश्न पूछा जाता है कि जो प्रोविजनल जो जारी किया जाता है प्रोविजनल गवर्नमेंट यानी जो सरकार जो तैयार किया जाता है उसमें किस पद पे थे? तो कृषि के पद पे थे। ये भी प्रश्न पूछा जाता है, खाद्य आपूर्ति मंत्री या कृषि मंत्री, ये प्रश्न पूछा जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि 1860 में प्रकाशित नील दर्पण नील की खेती करने वालों की दुर्दशा चित्रित करता है। नील दर्पण के रचनाकार कौन थे? ये प्रश्न पूछा गया तो दीन बंधु, यानी नील विद्रोह के बारे में जानकारी कहाँ से मिलता है? दीन बंधु के पुस्तक नील दर्पण से। और एक है Hindustan sorry Hindu patriotic. Next प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि नीचे दिए गए कमेटियों में किसका संबंध पंचायती राज से है? तो बलवंत राय मेहता समिति का संबंध है, ऑप्शन नंबर ए। त्रिस्तरीय किसके द्वारा दिया गया? तो बलवंत राय मेहता। आप यहाँ पे देखिए बलवंत राय मेहता तीन भागों में टूट रहा है तो त्रिस्तरीय, और दो भागों में अशोक मेहता, अशोक मेहता लिखेगा तो दो भागों में टूटा, तो दो स्तरीय अशोक मेहता समिति के द्वारा दिया गया था, और त्रिस्तरीय बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा दिया गया था। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है शाह कमीशन। शाह कमीशन जो दे रहा है यहाँ पे पेप्सू, पेप्सू क्या होता था कि पेप्सू को तोड़कर शाह कमीशन के सिफारिश पे पेप्सू को तोड़कर चार यानी एक केंद्र शासित प्रदेश और तीन राज्यों का गठन किया गया। हिंदी के आधार पर हरियाणा का किया गया था और पर्वतीय आधार पर हिमाचल प्रदेश को किया गया था और पंजाबी के आधार पर पंजाब और एक केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का स्थापना किया गया था। शाह आयोग के सिफारिश पे पेप्सू को तोड़कर, पेप्सू को तोड़कर। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम का सार था। तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम का सार क्या था? लोक भागीदारी, ऑप्शन नंबर सी। और एक किनके द्वारा शुरू किया गया था? उन्नीस सौ बावन में शुरू हुआ था, तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? द्रोणाचार्य पुरस्कार, तो द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? खेल प्रशिक्षण के लिए दिया जाता है। यहाँ पे लिखा है क्रीड़ा, क्रीड़ा, क्रीड़ा यहाँ पे होगा, तो खेल प्रशिक्षण के द्वारा ये खेल प्रशिक्षण में दिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी, इसका मतलब ही होता है खेल।
तो नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है, यह निम्नलिखित में से किनसे संबंधित है? मेजर ध्यानचंद। तो यहाँ पे लिखा गया है Dhyanchand, option number A, hockey के जादूगर कहे जाते हैं मेजर ध्यानचंद। और खेल दिवस कब मनाया जाता है? 29 अगस्त, option number C. Next प्रश्न है, मैंग मैग्सेसे लिखा गया, रैमन मैग्सेसे होता है, यहाँ पर रैमन नहीं लिखा गया, रैमन मैग्सेसे पुरस्कार, रैमन मैग्सेसे पुरस्कार रोमन मैग्सेसे के नाम पर दिया जाता है। वे किस देश के राष्ट्रपति थे? तो किस देश के राष्ट्रपति थे? फिलीपींस। और ये फिलीपींस जो है दक्षिण पूर्व यानी दक्षिण एशियाई देशों के, इसमें जो सार्क का आसियान, सॉरी सार्क कह रहे हैं, जो आसियान है उसका एक सदस्य फिलीपींस, यानी दक्षिण पूर्व एशिया के दक्षिण पूर्व ये देश है जो फिलीपींस है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट है कि बाईसवें शीतकालीन ओलंपिक, तो ये करेंट से रिलेटेड प्रश्न है, जब प्रश्न पूछा गया था उस समय का ये प्रश्न उस आधार पर बनेगा। नेक्स्ट है कि सहारा रेगिस्तान किस महाद्वीप में अवस्थित है? तो जो सहारा मरुस्थल है कहाँ अवस्थित है? अफ्रीका में, ऑप्शन नंबर सी। और अफ्रीका भी पूछेगा तो उत्तरी अफ्रीका में ग्यारह देश यानी अफ्रीका के ग्यारह देशों में अवस्थित है सहारा मरुस्थल। एक जो प्रश्न पूछा जाता है कि विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल, तो आंसर होगा अंटार्कटिका, क्योंकि अंटार्कटिका है एक ठंडा मरुस्थल है और जो सहारा मरुस्थल है एक गर्म मरुस्थल है। लेकिन अगर ऑल ओवर में पूछा जाएगा ठंडा और गर्म दोनों में से किसी का चर्चा नहीं किया, प्रश्न सिर्फ ये पूछा जाएगा विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल अंटार्कटिका मरुस्थल, लेकिन ऑप्शन में नहीं रहेगा तो क्या हो जाएगा? सहारा मरुस्थल, क्योंकि सेकेंड पे आता है। लेकिन पूछा जाएगा विश्व का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल, तो आंसर क्या हो जाएगा? सहारा मरुस्थल। तो आपको प्रश्न को ध्यान से पढ़ना और आंसर ध्यान से देना। ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा? सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि डुरंड, डुरंड कप किस खेल से संबंधित है? जो डुरंड कप है किस खेल से संबंधित है? टेनिस, फुटबॉल या हॉकी? तो किससे संबंधित है? फुटबॉल से, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। वर्ष 2014 के नोबेल शांति पुरस्कार विजेता कौन है? तो ये करेंट का रिलेटेड प्रश्न, लेकिन अभी भी पूछा जाता है कि 2014 में किसे दिए गया था नोबेल पुरस्कार, इस तरह से पूछ लेता है, तो आपको याद ही रखना पड़ेगा। तो उस समय दिया गया था मलाला यूसुफजई और कैलाश सत्यार्थी। बचपन बचाओ आंदोलन से कौन संबंधित है? कैलाश सत्यार्थी। ये प्रश्न सीधा पूछा जाएगा। मलाला यूसुफजई सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली, कहाँ की थी? पाकिस्तान की, सत्रह वर्ष, तो ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट जो प्रश्न है कि बिहू किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये कहाँ का है? असम, ऑप्शन नंबर सी। एक सतरिया है जो क्या है? क्लासिकल डांस, कहाँ का है? असम का ही है, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न है, पेरू की राजधानी क्या है? तो पेरू की राजधानी क्या है? ऑप्शन ए में दिया गया है लापाज, क्विटो, लीमा या बोगोटा। तो option number C Lima. Peru किस महादेश में पड़ता है, एक कमेंट करके बताना। तो ये जो पड़ता है दक्षिणी अमेरिका देश में पड़ता है पेरू। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। चेरनोबिल परमाणु संयंत्र जो अब बंद है कहाँ है? तो चेरनोबिल परमाणु दुर्घटना कब हुआ था? 1986। एक बार इसे डेट चेक कर लीजिएगा, ऐसे सही होगा 1986 में हुआ था। ये कहाँ पड़ता है? यूक्रेन में। ऑप्शन नंबर बी परमाणु संयंत्र है। यहाँ क्या होता है, मतलब ये फट गया था, जो एक शायद तीसरा या चौथा नंबर का जो रिएक्टर था क्या होता, फट गया था। तो इसमें बहुत ज़्यादा लोगों का क्या होता, मृत्यु हो गया था। तो ऑप्शन नंबर बी ये कहाँ स्थित है? यूक्रेन में। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि जापान की मुद्रा क्या है? तो जापान की मुद्रा येन है, युवान या रेमेनबी, ये कहाँ का मुद्रा? चीन का मुद्रा है। दिरहम किसका है? संयुक्त अरब अमीरात का। नेक्स्ट जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस चक्रवात ने भारत के पूर्वी तट को प्रभावित किया है? तो ये करेंट से रिलेटेड प्रश्न था, जब वो 2015 के प्रश्न है, यानी उस समय जब पूछा गया था। नेक्स्ट जो प्रश्न है, ट्रेन टू द पाकिस्तान पुस्तक निम्नलिखित में से किसने लिखी है? ट्रेन टू द पाकिस्तान तो किसके द्वारा लिखा गया? खुशवंत सिंह के द्वारा लिखा गया, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, यहाँ से हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।